नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं CWC one day challenge league A के मुकाबले, जो कि मलेशिया और कतर के बीच में खेला जाना है। इंपॉर्टेंट मुकाबला है, मैच को मिस नहीं करोगे। एक एक प्लेयर के बारे में मैं डिटेल से आपको बताऊंगा, किसको आपको रोटेट करना है, किसको ड्रॉप करना है, दोनों टीम कैसी है, क्या परफॉर्मेंस रहा है इनका। हालांकि ये वनडे मुकाबला है, पचास ओवर का मैच है, आपको तो मालूम ही होगा, हम लोग हर बार की तरह कवर करते, इस बार भी कवर करने वाले हैं। तीसरा वीडियो जो आने वाला है हमारा, तो आप बोलोगे कि भाई तीसरा वीडियो कैसे हुआ, ये तो पहला ही वीडियो है ना, ये दूसरा वीडियो। तो भाई एक वीडियो ये भी अपलोडेड है चैनल पे, जाओ जल्दी से इसको मैसेज को जरूर फॉलो करना, बहुत अच्छा खासा ये मैसेज आएगा। आप इस मैच को कंफर्म विन करने वाले हो, मेरे हिसाब से तो एकदम कंफर्म विन करोगे, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। तो वीडियो जब तक देखोगे नहीं तब तक आपको कुछ फ़ायदा होने वाला है नहीं। क्यों मैच वो बढ़िया है वो मैंने वीडियो में बताया है। मलेशिया और कतर के बीच में जो मैच होने वाला है, तो चलो इसके प्लेयर के पहले स्टैट्स चेक कर लेते हैं दोनों टीमों के, उसके बाद फिर आकर के ड्रीम पे टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। इसका वीडियो थोड़ी देर में मिल जाएगा आपको चैनल पे, ठीक है। तो चलो, अगर telegram से अगर नहीं जुड़े हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जाओ सॉरी और telegram चैनल से जाकर के ज्वाइन कर लेना। तो चलो मलेशिया और कतर के प्लेयर के स्टैट्स चेक करते हैं, देखते हैं किसको किसको अपनी टीम में लेकर के जा सकते हैं। पहले हम लोग कतर के बारे में डिस्कस करेंगे, इनके टीम से कौन कौन से प्लेयर को आप लेकर के जा सकते हो। अगर इनका कतर का परफॉर्मेंस देखोगे ना ओडीडी में, दो मैचेज हार, तीन चार मैचेज हार के आ रही है और दो मैचेज इन्होंने विन कर रखे हैं, ठीक है। तो इतने सारे मैच में सिर्फ इन्होंने दो मैचेज विन कर रखे हैं। अब इनके तरफ से कौन से बंदे हैं जो परफॉर्मेंस हर हमेशा करते हुए आपको दिख रहे हैं, ये सारे बैटिंग ऑर्डर से आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब चलो इनके प्लेयर के परफॉर्मेंस देखते हैं। कमरान खान का देखोगे तो यहाँ पर पचपन रन है, बाकी सबका सिंगल डिजिट में स्कोर है, मुझे कुछ खास पिक नहीं लगा है, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ही फोकस करो, स्मॉल लीग में कोई जरूरत नहीं है इस बंदे को ट्राई करने का। जाहिर इब्राहिम का देखोगे तो चौंतीस रन है और पचास रन है, यहाँ पर बाईस रन है, यहाँ पर पच्चीस रन, जीरो विकेट, एक ओवर है। तो जाहिर इब्राहिम आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, आपके अपनी टीम में लेकर के जा सकते हो, अच्छे खासा बिल्कुल बनेगा ये बंदा। ईमेल ले आएंगे, मुझे कुछ खास नहीं लगा है, हालांकि बहुत पिछले रिकॉर्ड इनका है, बावन और तैंतीस रन यहाँ पर स्कोर करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन उससे पहले देखोगे तो कुछ खास इनका रिकॉर्ड नहीं है, तो मैं तो बोलूँगा आप इनको ग्रैंड लीग में ही फोकस करो। आगे बात करते हैं तो मोहम्मद रिजलान है, कैप्टन और विकेट कीपर दोनों हैं, महेंद्र सिंह धोनी की तरह काम करते हैं, लेकिन वैसा प्लेयर तो है नहीं, लेकिन मैं अपने टीम में लेकर के जाऊंगा, हंड्रेड परसेंट लेकर के जाऊंगा। छियालीस तेरह सतहत्तर जीरो बावन इनके रिसेंटली रिकॉर्ड हैं, अच्छे खासा परफॉर्मेंस है यहाँ पे। मोहम्मद तनवीर का देखते हैं, ये बंदा सिर्फ एक मैच में चला, उसके बाद फ्लॉप हो गया। मैं हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, आप इनको बिल्कुल भी अपनी टीम में लेकर के नहीं जाना। आकाश बाबू के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ देखो इकतीस रन दो विकेट है, ग्यारह रन तीन विकेट है, दो रन एक विकेट तीन ओवर है, चार रन जीरो विकेट आठ ओवर है, पंद्रह रन जीरो विकेट दो ओवर है। कुल मिलाकर बात यह है कि ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा मैं कि आप इनको लेकर के जाओ, ठीक है, because ये मुझे कुछ खास ज़्यादा प्लेयर नहीं लगा है।
असाद बोरहैम का देखोगे तो ये तो बंदा कुछ खास है ही नहीं। इकरामुल्ला खान है, आप इनके टीम से इनको लेकर के जाओ। तिरपन रन एक विकेट है पाँच ओवर, एक विकेट नौ ओवर, एक विकेट एक रन तीन विकेट दस ओवर, एक विकेट दस ओवर, दो विकेट सात ओवर, हर मैच में बंदा ये आपको विकेट निकालता हुआ दिखेगा यार, इनको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना। ज्ञान मुनावीरा का देखोगे ना, ये बंदा आपको बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा। इकतीस रन दो विकेट छः ओवर, जीरो विकेट चार ओवर, अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, ट्राई करके जा सकते हो। मोहम्मद नदीम का देखोगे तो अठारह रन एक विकेट पाँच ओवर, तीन विकेट एक विकेट दो विकेट और यहाँ जीरो और यहाँ तीन, तो हर मैच में परफॉर्मेंस है। मैं तो बोलूँगा आप इनको कैप्टन ही बना देना अपने टीम का, अगर ये पहले बॉलिंग कर जाता है तो, ठीक है, because अच्छा खासा आपको ये बॉलिंग अटैक से परफॉर्मेंस करता हुआ दिखने वाला है। अब चलो यूसुफ अली का देखते हैं तो कुछ खास नहीं है। इमरान रफ़ी का देखोगे तो सैंतालीस रन जीरो विकेट दस ओवर है, इक्कीस रन दो विकेट चार ओवर है, एक विकेट है और एक विकेट है, तो हर मैच में ये भी आपको विकेट निकालता हुआ दिखेगा, लेकिन खेले तब तो, खेल ही नहीं करता है। मोहम्मद मुराद अगर खेल जाएगा तो फिर हंड्रेड परसेंट मेरे टीम में रहेगा और इंपॉर्टेंट पिक बनेगा, कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हो, पहले बॉलिंग करेगा तो। और बाकी मुसावर शाह और संधु विठाने मुझे कुछ खास पिक नहीं लगा है दोस्तों। तो यहाँ से जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर थे मैंने आपको बता दिए। अगर अभी तक वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किए हो, शर्मा रहे हो तो भाई लाइक कर दो जल्दी से। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना लगे हाथ। रोजाना इसी तरह वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेंगे। सात आठ वीडियो तो मैं रोज़ दे दे रहा हूँ यार, तो इतना तो आप मदद कर ही सकते हो मेरे लिए। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। इससे आपको एक चीज़ फ़ायदा होगा ना कि आपको हर मैच का नोटिफिकेशन मिलता जाएगा, जो भी इंपॉर्टेंट मैच होते हैं उसके हम लोग वीडियो कवर करते हैं। अब यहाँ देखो मलेशिया के बारे में डिस्कस करेंगे। मलेशिया तो चारों के चारों मैचेस लगातार हार के आ रही है। इनके टीम से देखते हैं कौन कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनको अपनी टीम में लेकर के जाओगे, ऐसे इन्हीं में से कोई ना कोई खेलता हुआ दिखेगा। अब चलो इनके प्लेयर का स्टैट देखते हैं। तो जुबैदी जुल्किफई मुझे कुछ खास नहीं लगा। मोहम्मद अमीर का देखोगे तो पच्चीस रन है, इकहत्तर रन जीरो विकेट एक ओवर है, सात रन एक विकेट आठ ओवर है और बीस रन जीरो विकेट एक ओवर है। तो हर मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, लेकर के जा सकते हो अपनी टीम में। बैटिंग बॉलिंग दोनों करता हुआ दिखेगा, ज़्यादातर आपको बैटिंग से ही पॉइंट देगा, आप इनसे बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद मत रखना। सैयद अजीज़ का देखोगे तो ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा खासा करता हुआ दिखेगा दोस्त। तो अपने टीम में तो हंड्रेड परसेंट बनता है अपने टीम में लेकर के जाने के लिए। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा आपको और परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा है, तो लेकर के चले जाना। मोहम्मद शहजादत आपको बॉलिंग से अच्छा खासा पिक बनेगा, यहाँ पर भी एक विकेट तीन विकेट एक विकेट, हर मैच में परफॉर्मेंस है, तो इनको ड्रॉप बिल्कुल भी मत करना भाई, अपने टीम में हंड्रेड परसेंट लेकर के जाना, मेरे टीम में तो हंड्रेड परसेंट रहने वाला है। अहमद फैज़ मुझे कुछ खास नहीं लगा, लेकिन लास्ट वाले मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर गया था, लेकिन मैं इस बार भी इनको नहीं लेकर के जाऊंगा। सर्वी मुनांडी का देखोगे तो ये बंदा आपको हमेशा परफॉर्मेंस करके देगा, बल्कि कैप्टन भी आप बना सकते हो, because देखो ये है ना बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, बैटिंग भी अच्छा कर लेता है, बॉलिंग भी अच्छा कर लेता है, तो कैप्टन तो बनाना चाहिए इनको। खिजर हयात का देखोगे तो बारह रन एक विकेट है, बारह रन तीन विकेट है और सात रन एक विकेट दस ओवर है। तो हर मैच में आपको बैटिंग से नहीं ज़्यादातर बॉलिंग से पॉइंट देगा, तो ले करके जा सकते हो। सैयद मुझे कुछ खास नहीं लगा। पवनदीप सिंह का देखोगे तो ओके ओके पिक है, लेकिन अच्छा खासा परफॉर्मेंस है वो करता हुआ दिख सकता है, तो ले करके जा सकते हो, एवरेज पिक है। सैजुल उदरिस मुझे कुछ खास नहीं लगा, ग्रैंड लीग में रोटेट करो।
रिजवान हैदर कुछ खास पिक नहीं है, सैफुल्ला मलिक कुछ खास पिक नहीं है। अब यहाँ से आते हैं वीरनदीप सिंह पे। यहाँ देखो वीरनदीप सिंह का स्टैट तो पच्चीस रन जीरो विकेट सात ओवर है, बावन रन है, पैंसठ रन है, पाँच रन एक विकेट है। भाई साहब क्या ही बंदा है ये, हर मैच में आपको परफॉर्मेंस करके दे रहा है और बोल रहा है कि मुझे ट्राई कर लो भाई स्मॉल लीग की टीम में, मैं लेकर के चले जाऊँगा ग्रैंड लीग में कैप्टन बनाना। अगर जिस दिन ही बंदा दस ओवर डाल दिया ना, आपको एकदम दो तीन विकेट निकालता हुआ दिखेगा। मोहम्मद वफीक मुझे कुछ खास नहीं लगा, ग्रैंड लीग में रोटेट करो। अनवर रहमान बहुत अच्छा खासा पिक है आपके लिए, तीस रन दो विकेट सात ओवर है, तीन विकेट दस ओवर है, दो विकेट नौ ओवर है, एक विकेट दस ओवर है। हर मैच में परफॉर्मेंस आपको करता हुआ दिख रहा है अनवर रहमान। और बाकी यहाँ से कोई खास पिक नहीं है। देवेंद्र मुगल को चाहते हो ट्राई करना तो कर जा सकते हो। बाकी यहाँ से जो मैंने आपको डिटेल से बताया है दोस्तों, उसी को हम लोग फॉलो करेंगे अपनी टीम में और उसी के हिसाब से हम लोग अपनी टीम अभी क्रिएट करने वाले हैं। देखेंगे किसको किसको अपनी टीम में लेकर के जा सकते हैं, किसको ड्रॉप कर सकते हैं, सारा कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करके चलने वाले हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है, फिर से ना लाइक किए हो ना भाई, तो लाइक करो यार और सब्सक्राइब करो थोड़ा, ठीक है। कमेंट सेक्शन आप ही का है, कमेंट भी एक अच्छा सा कर दो, ठीक है। अब चलो यहाँ से डिस्कस करते हैं किसको लेकर के जाना है अपने टीम में। यहाँ से जो होने हैं ना वीरनदीप सिंह, बंदा खेल नहीं रहा है लास्ट के मैचेस से, लेकिन खेलेगा ना तो सबसे पहले रिजवान इकबाल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा आपके लिए वीरनदीप सिंह। तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना अगर ये बंदा खेलेगा तो। बाकी यहाँ से ये दोनों कुछ खास पिक नहीं है, ये दोनों, ठीक है। यहाँ से ये दोनों ही इंपॉर्टेंट पिक है, तो मैं अभी के लिए रिजवान इकबाल को रख ले रहा हूँ। अगर वीरनदीप सिंह खेलेंगे तो फिर मेरे टीम में हंड्रेड परसेंट रहेंगे। बैटिंग सेक्शन पे यहाँ से मोहम्मद आमिर को रख लो, जाहिद इब्राहिम को रख लो, ठीक है। और यहाँ से कोई ऐसा बंदा है जिसको आप ट्राई कर सकते हो तो वह है आकाश बाबू। तो यही मेरे टीम में रहेंगे। कलीम खान को मैं नहीं रखूँगा अभी के लिए अपनी टीम में, मुझे कुछ खास पिक नहीं लगा ये बंदा कमरान खान। आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पे, एस अजीज़, हयात, तनवीर को मैं नहीं रखूँगा, शहादत मेरे लिए इंपॉर्टेंट पिक है और यहाँ से मुझे और कोई खास पिक नहीं रख रहा है। हालांकि तनवीर का सिलेक्शन हाई है, बट मैं इनको नहीं लेकर के जाऊँगा, मुझे कुछ खास इनका परफॉर्मेंस नहीं लगा है, ज़्यादा विकेट भी नहीं निकाला है। यहाँ से मैं लेकर के चलूँगा एस मुनांडी को, जो कि आपके टीम में हंड्रेड परसेंट होने चाहिए। नदीम आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है, ठीक है। इकरामुल्ला इंपॉर्टेंट पिक है। और यहाँ से ज्ञान बुद्धि का खेलेंगे तो फिर मेरे टीम में ये भी हंड्रेड परसेंट ही रहेंगे, ठीक है। लेकिन मोहम्मद मुराद अगर खेल जाते हैं तो फिर मेरे टीम में ये आ जाएंगे। तो अभी के लिए मुराद को रख लेते हैं, अगर ये नहीं खेलेंगे तो फिर शायद आप वीरनदीप सिंह पे थोड़ा फोकस करना भाई। इस हिसाब से अभी के लिए ये टीम है, ये बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी होगा वो आपको कहाँ मिलेगा, telegram पे। तो telegram से जुड़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात रहा कैप्टन वाइस कैप्टन का, अगर जीएल में आपको रोटेट करना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से नदीम है, मुराद है, मुनैंडी हैं, ठीक है, आप इनको रोटेट कर सकते हो, शहादत हैं, खिजर हयात हैं, यही सारे बंदे हैं आप जिनको आप कैप्टन के अच्छे खासी सूची में रहेंगे, अपनी टीम में लेकर के जा सकते हो। एस अजीज़ को भी मान लो। बाकी यहाँ पे कोई खास पिक नहीं है। और वो जो स्मॉल लीग के लिए जो कैप्टन वाइस कैप्टन होगा वो मैं आपको telegram पे बताऊंगा, because toss होने के बाद ही डिसाइड कर पाऊंगा किसको रखना है अपनी टीम में, किसको ड्रॉप करना है। जल्दी मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय।